हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो यहाँ पर UP Lekhpal से जुड़ी हुई बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, lekhpal भर्ती जांच में खुलासा। तो उस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है वो खबर जो lekhpal भर्ती से रिलेटेड सामने आ रही है, और साथ ही साथ हम जानेंगे कितनी संभावना है UP Lekhpal का एग्जाम होने की। तो आइए विस्तार में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखते हैं। तो जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, यह अमर उजाला के माध्यम से प्रयागराज से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। नौ परीक्षार्थियों को हल कराया था पेपर, नकल माफिया रैकेट की जांच में खुलासा, तीन केंद्रों पर कराई गई नकल, पुलिस करेगी पूछताछ। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि एसटीएफ की टीम UP Lekhpal की जांच में लगातार जुटी हुई है और यहां पर कुछ दिन पहले एसटीएफ की टीम ने कुछ कॉलेज प्रबंधकों को भी गिरफ्तार किया है। तो आज ये खबर सामने आ रही है कि नौ परीक्षार्थियों को हल कराया था पेपर, नकल माफिया रैकेट की जांच में खुलासा हुआ है कि तीन केंद्रों पर नकल कराई गई थी और पुलिस उनकी पूछताछ में जुटी हुई है। तो आइए खबर को विस्तार से जानते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि तीन दिन पहले पकड़े गए नकल माफिया रैकेट ने नैनी में तीन केंद्रों पर कुल नौ परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए थे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि एसटीएफ की टीम ने हाल ही में कुछ कॉलेज प्रबंधकों को गिरफ्तार किया है। तो जो तीन दिन पहले जो नकल माफिया पकड़े गए हैं, उन्होंने तीन केंद्रों पर कुल नौ परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए थे, ऐसी बात खुलकर सामने आ रही है। यह तीनों उन्हीं प्रबंधकों कॉलेज हैं जिन्हें एसटीएफ ने गिरफ्तार किया है। मामले की जाँच में यह खुलासा हुआ है। देखिए, छह परीक्षार्थियों का विवरण जुटा रही पुलिस। एसटीएफ की ओर से दर्ज कराए गए मामले की जांच में जुटी नैनी पुलिस अब इन परीक्षार्थियों से भी पूछताछ की तैयारी में है। इसके लिए उनके बारे में विवेचन जानकारी जुटाने में लगे हैं। सूत्रों का कहना है कि उनके अनुक्रमांक का हवाला देते हुए इस संबंध में जल्दी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से पत्राचार किया जाएगा। गौरतलब है कि उसकी ओर से ही परीक्षा आयोजित कराई गई थी। विस्तृत जानकारी मिलने के बाद उनका बयान दर्ज किया जाएगा। संलिप्तता की बात साबित हुई तो उन्हें भी आरोपी बनाया जाएगा। नैनी थाना प्रभारी सुरेंद्र कुमार वर्मा ने बताया कि परीक्षार्थियों के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है, उनसे भी पूछताछ की जाएगी। तो यहाँ पर एसटीएफ की ओर से दर्ज कराए गए जो मामले की जांच में है, नैनी पुलिस पूरी तरीके से जुट गई है और नैनी पुलिस छह परीक्षार्थियों के विवरण भी जुटा रही है। तो देखिए, यहाँ पर एसटीएफ की टीम और नैनी पुलिस पूरी तरीके से जांच में जुटी हुई है और जिन परीक्षार्थियों के नाम भी सामने आ रहे हैं उन परीक्षार्थियों से नैनी पुलिस पूछताछ भी करेगी और उनका विवरण जुटाने में लगी हुई है। तो यहाँ पर जो है, अब बात करें अगर री एग्जाम के बारे में, तो बहुत सारे कैंडिडेट का ये क्वेश्चन है कि क्या UP Lekhpal का री एग्जाम हो सकता है। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर बहुत ही कम चांसेस हैं कि UP Lekhpal का री एग्जाम हो। तो जो भी फ्रेंड ये सोच के बैठे हैं कि UP Lekhpal का री एग्जाम हो सकता है, तो वो बिल्कुल भी ये ना सोचें, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही कम संभावना है कि UP Lekhpal का री एग्जाम हो। तो आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारा अपडेट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.